तो फ्रेंड जब और फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ विश्व तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft World में Degree Celsius और Degree Fahrenheit का सिंबल कैसे बनाते हैं, shortcut key की मदद से तो देखें, बहुत सिंपाल है, सबसे पहले हमें टाइप करना है backslash, उसके बाद हमें टाइप करना है D E G, उसके बाद अगर Celsius का है, तो हमें C टाइप करना है, उसके बाद इंटरप्रेस कर देना है, तो आप देखें, degree Celsius बन गया है, उसी तरीके से Fahrenheit पे भी सेम है, backslash टाइप करिए, उसके बाद D E G टाइप करिए, उसके बाद अगर Fahrenheit है तो यहाँ पर F टाइप कर दीजे, जैसे ही आप इंटरप्रेस करेंगे, तो आप देखेंगे, Fahrenheit का सिंबल बन गया है, ठीक है?